Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से बिहार STET 2019 से संबंधित है। आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे बिहार STET 2019 से संबंधित डिटेल्स के बारे में, साथ ही चर्चा करेंगे कि बिहार STET 2019 की बहाली प्रक्रिया कब से स्टार्ट हो सकता है। पूरा कंक्लूजन के रूप में देखेंगे कि कब से ये स्टार्ट हो सकता है। सबसे पहले हम डिटेल्स की चर्चा कर लेते हैं कि क्या कुछ डिटेल्स है। डिटेल्स में हम देखेंगे तो स्टार्टिंग से देखते हैं कि सबसे पहले कॉलम नंबर वन में क्या कुछ लिखा गया है। कॉलम नंबर वन में देखा जाए तो सीरियल नंबर लिखा गया है। सीरियल नंबर देखेंगे आप तो टोटल पंद्रह मिलेंगे। तो ये सीरियल नंबर किसको इंडिकेट करते हैं? तो ये सीरियल नंबर सब्जेक्ट को यानी विषय को इंडिकेट करते हैं। यानी टोटल पंद्रह है सीरियल नंबर को ये टोटल कितने सब्जेक्ट हो जाएंगे? तो पंद्रह सब्जेक्ट यानी विषय हो जाएंगे। दूसरा जो कॉलम है ये कॉलम आपका सब्जेक्ट कोड एंड सब्जेक्ट का है। सब्जेक्ट कोड क्या है? तो सब्जेक्ट कोड एक नंबर दिया गया है प्रत्येक सब्जेक्ट के लिए अलग-अलग। उस कोड की सहायता से आप पेपर भी पता कर सकते हैं। जैसे मैं अगर मैं चर्चा करूं कि पेपर वन कहां से कहां तक हो सकता है, तो पेपर वन आपके 100 से लेकर 200 के बीच में होगा और पेपर टू जो होगा 200 से एबव होगा, 200 से 300 के बीच में होगा। जैसे मैं अगर पेपर वन की चर्चा की जाए तो यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे कोड, तो यहाँ पे आपके कोड जो है 101 हिंदी, तो ये पेपर वन है क्योंकि ये स्टार्टिंग जो है, स्टार्टिंग जो अंक है एक है, एक यानी पेपर वन। और यहाँ पे आप नीचे देख रहे हैं कि दो सौ एक, दो सौ दो ऐसे करके आठ तक जाएंगे। तो ये टोटल जो नीचे के हैं ये टोटल आपके दो सौ से चालू है, पहला यानी फर्स्ट डिजिट कौन सा है, दो है, तो ये पेपर टू के हैं। तो याद रखिएगा यहाँ पे दो मिलेगा स्टार्टिंग में, यहाँ दो, यहाँ दो, ये पेपर टू के हैं, यहाँ पे एक मिल रहा है तो ये पेपर वन के हैं। क्लियर हो गया। अब प्रत्येक का अलग अलग आप देख भी सकते हैं कोड है, जैसे सोशल साइंस का कितना है, कोई एक सौ सात है, साइंस का एक सौ छः है। इसके बाद आगे है टोटल कैंडिडेट्स, उसके आगे है प्रेजेंट कैंडिडेट्स, इसके आगे है एब्सेंट कैंडिडेट्स। ये तीनों बहुत कंफ्यूजन करता है आप लोगों को। बार बार आपने पूछा है कि किसी में ग्यारह हज़ार दो सौ अंठानवे दे देता है, किसी में सत्रह हज़ार दो सत्रह हज़ार सात सौ उनतीस दे देता है। तो आप इसको कहते हैं कि एक में गलत डेटा है, एक में सही डेटा है। तो ये कंफ्यूजन आज पूरा अच्छे तरीके से क्लियर हो गया आपका कि देखिए है क्या, टोटल कैंडिडेट्स यानी किसी भी सब्जेक्ट के लिए टोटल सब्जेक्ट वाइज है ये, वो किसी भी सब्जेक्ट के लिए कितने अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, यानी टोटल कैंडिडेट कितने हैं। जैसे मैं हिंदी के चर्चा किया जाए तो टोटल कैंडिडेट कितने हैं आपके, तो टोटल कैंडिडेट जो अप्लाई किए थे वो सत्रह हज़ार सात सौ उनतीस है। इसमें प्रेजेंट कैंडिडेट्स क्या है, प्रेजेंट कैंडिडेट्स यानी जब ऑनलाइन एग्जाम हुआ हिंदी का, यानी इससे पहले भी एग्जाम हुआ है जो रद्द हो चुका है, लेकिन लास्ट में जो एग्जाम हुआ था तो वो ऑनलाइन एग्जाम हुआ। तो ऑनलाइन में कितने अभ्यर्थी ऐसे थे जो भाग लिए थे? तो ये टोटल भाग लेने वाले अभ्यर्थी थे ग्यारह हजार दो सौ अंठानवे। हिंदी का विशेष चर्चा कर रहे हैं। इसके बाद अगला है अब्सेंट कैंडिडेट्स। अब्सेंट कैंडिडेट्स वो हैं जो ऑनलाइन में भाग नहीं ले पाए थे, जो प्रेजेंट ही नहीं हुए थे ऑनलाइन एग्जाम देने के लिए, उनकी संख्या क्या है। वैसे भी दोनों को घटाएंगे तो ये बराबर में आपको मिल जाएगा, ये चौंसठ इकतीस। इसके बाद नंबर ऑफ वैकेंसीज है, यानी जो स्टेट का जो एग्जाम हो रहा था उसके नोटिफिकेशन में ना सीट दिया गया था प्रत्येक सब्जेक्ट के लिए, यानी जो ये एग्जाम हो रहा है इतने सीट के लिए एग्जाम हो रहा है। यानी मान लीजिए कि अगर मैं हिंदी का चर्चा करूं तो उसके सामने सीट लिखा गया था तीन हजार, यानी जो भी कैंडिडेट जो क्वालिफाई होंगे उनकी संख्या कितना होगा, तो टोटल थ्री थाउजेंड होगा। कितना होगा? टोटल थ्री थाउजेंड, यानी केवल तीन हजार ही कैंडिडेट पास हो जाएंगे, ये कहा गया था, यानी नोटिफिकेशन में ये लिखा गया है। इसके साथ ही एक चीज और मैं क्लियर कर दूं, बहुत ज्यादा ये कहा जाता है कि ये बहाली के लिए था, ये चीज के लिए था, वो चीज नहीं था। वो अगर आपको लिखा हुआ मिले तो मुझे स्क्रीनशॉट जरूर दीजिएगा। देखिए मैं ना मेरिट का पक्ष ले रहा हूं ना नॉन मेरिट का। आज मैं सीधा बोलूंगा, सीधा मतलब आपको दिल पे लगे, बुरा लगे, अच्छा लगे, उससे कोई मतलब नहीं है मुझे। मैं सीधा बोलूंगा। जैसे पिछला जो वीडियोस था जो बिहार शिक्षक बहाली पे था, उस पे भी मैंने सीधा बोला है, किसी को बुरा लगे या सही लगे। अब सीधा बोलने में ही अच्छा है, अगर मेरिट में हो नॉन मेरिट में हो उससे कोई परवाह नहीं है। अगर सीधा सुनना चाहते हैं तो सीधा सुनिए, अगर नहीं सुनना चाहते हैं तो मत देखिए वीडियोस को। अगर सीधा सुनना चाहते हैं तो सुन लीजिए। नोटिफिकेशन में ये लिखा गया था, बहाली का कहीं चर्चा नहीं था, वहां पे सीट का चर्चा था कि कितने कैंडिडेट क्वालिफाई होंगे। क्योंकि ये आया शब्द कहां से, अब यहां पे मैं चल जा रहा हूं वहां पे कंक्लूजन वाले पे, लेकिन थोड़ा सा सुन लीजिए। ये आया क्यों? क्योंकि जब भी इससे पहले एग्जाम हुआ है बीटेट वगैरह का, अभ्यर्थी ज्यादा पास हो जाते हैं, सीट इनके पास कम रहता है और ये बार-बार आंदोलन वगैरह करते हैं कि आगे बहाली क्यों नहीं कराया जाए, क्यों नहीं कराया जाए, सीट मतलब खाली है, ये सारी चीज। तो इन्होंने सोचा होगा, मतलब ये लिखित नहीं है क्योंकि ये कॉमन सेंस का चीज है, आप सोचेंगे तो निश्चित रूप से यही बाहर निकलता है। इन्होंने सोचा होगा क्यों ना ऐसा करें कि सीट दे दें, जितना मुझे चाहिए उतना मैं पास कराऊंगा और फिर आगे स्टेट का एग्जाम लूंगा ताकि अभ्यर्थी उसमें शामिल हो और उसके बाद उस सीट के अनुसार होगा आगे वाली। ये सोच था इनका, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। अब ये किसकी गलती थी? तो जाहिर सी बात है, ये जब रिजल्ट आया था तो वहां पे एक कॉलम मेरिट वाला जो कॉलम था वो नहीं था। अब ये मुख्य मुद्दा है, जब 12 मार्च का जब रिजल्ट आया था तो वहां पे मेरिट वाला कॉलम नहीं था, वो टोटल उन्होंने क्वालिफाइड लिखा था। और उन्होंने उस समय कमेंट भी किया था जितने भी क्वालिफाइड, उस समय अभ्यर्थी बहुत परेशान थे क्योंकि सोशल साइंस में सभी को लगभग पास दिखाया जा रहा था, सभी बोल रहे थे कि बहुत ज्यादा पास है, बहुत ज्यादा पास है। हुआ भी यही। अब देखेंगे तो अस्सी हजार, मतलब टोटल देखेंगे तो अस्सी हजार समथिंग था, सीट था सैंतीस हजार, ये सारी चीज आगे है तो वो वहां पे चर्चा करेंगे तो और मजा आएगा। तो वहां पे क्या हुआ कि वहां पे जब आया तो मेरिट वाला कॉलम नहीं था, सभी पास हो गए और सभी जो पदाधिकारी थे उनका कहना था, नाम मैं किसी का नहीं लूँगा पर्सनली, लेकिन सभी का ये कहना था, वीडियोस वगैरह पढ़े हैं कि न्यूज़पेपर का कटिंग देखेंगे तो उस समय सभी का कहना ये था कि जितने भी क्वालिफाइड हुए हैं सभी को नौकरी निश्चित रूप से मिलेगा। उसके बाद जब दोबारा तीन विषय का रिजल्ट आया, उसके बाद सभी को अपडेट कर दिया गया, आ, मतलब रिजल्ट को, उसमें एक कॉलम लग गया मेरिट लिस्ट का। जब उसके बाद बवाल होने लगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं अगर कोई क्वालिफाइड हो गया है, मान लीजिए आप ही के घर में है, बुरा मत मानिएगा, ये थोड़ा मुद्दा सोचना भी चाहिए, समझना भी चाहिए। मान लीजिए आप ही के घर में कोई है और उनको बता दिया गया कि आप STET पास हो गए, तो उन्होंने बता दिया हाँ, को ऑनलाइन सर वगैरह बताते हैं या जो भी पदाधिकारी हैं उन्होंने कहा है न्यूज़पेपर में भी, घर के लोग न्यूज़पेपर भी पढ़ते हैं कि जो क्वालिफाइड है उनकी बहाली निश्चित रूप से होगा, वो शिक्षित शिक्षक निश्चित रूप से बनेंगे। अब ये चीज़ तीन से चार महीने के बाद इन्हें ये पता चले कि हम तो मेरिट लिस्ट में नहीं है। अब जो आंखें जो अच्छे तरीके से खुलते हैं वो बड़े-बड़े खुल जाएंगे, जाहिर सी बात है खुलेंगे ना बड़े-बड़े, तो ये चीज़ प्रॉब्लम हो गया था और ये मतलब दिक्कत है, बहुत सारे लोगों को दिक्कत है इससे, ये परेशानी है, आपको भी देखना चाहिए। यहाँ पे मैं ये सहानुभूति नहीं अपना रहा हूँ, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि किस तरह के प्रॉब्लम आए उनके सामने। तो बिहार सरकार ने क्या किया, बिहार सरकार ने जब बवाल वगैरह बहुत ज़्यादा हो गया, कहा कि अभी उस समय एक चर्चा और आया था एनसीटी का। एनसीटी ने कहा कि जो भी टीईटी वगैरह हो रहा है ना, को अगर वो उत्तीर्ण होते हैं तो उनकी वैधता सात साल का जो होता था ना, वो हम लाइफ टाइम कर दे रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि 2012 वाले जो थे, 2012 से ले भी लिया गया, वो दो 2012 वाले जो थे उनका लाइफ टाइम हो गया, यानी वो जिंदगी भर शिक्षक बनने योग्य हो गए। भले ही भले ही उनका उम्र सीमा खत्म हो जाएगा तो वो शिक्षक नहीं बनेंगे, लेकिन जब तक उम्र रहेगा तब तक वो शिक्षक बन सकते हैं। यही प्रणाली इसमें भी अपनाया गया STET 2019 में भी, कि जो भी उत्तीर्ण है सभी को लाइफ टाइम वैलिडिटी कर दिया गया और मेरिट और नॉन मेरिट को एक ही समान समझा जाने लगा। अब यहीं पे शिक्षा मंत्री वगैरह जो भी थे वो ट्रोल होने लगे, यहाँ पे विरोध होने लगा। विरोध होना इसलिए था क्योंकि ये मेरिट और नॉन मेरिट जो है ना, दोनों को बराबर समझने लगे, मतलब मा, मामला यही था। अब यहाँ पे मेरिट वाले भी थोड़ा सा मतलब कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जो, जो व्यंग करते हैं नॉन मेरिट वाले को कि ये कहते हैं कि तुमको कुछ नहीं आता। अरे आता तो सभी को है, आपका उस समय लक अच्छा था कि आपने अच्छा किया। ये मतलब नॉन मेरिट वाले का कहना कि लक अच्छा था। जाहिर सी बात है किसी भी एग्जाम में आप बेटर परफॉर्मेंस तभी कर सकते हैं, आपको सारा चीज का ज्ञान है, ये सभी है। तो मेरिट में कुछ अभ्यर्थी इसलिए आ जाते हैं या नॉन मेरिट में या फेल क्यों हो जाते हैं, क्योंकि उसका जो उस समय का सिचुएशन था उस परिस्थिति के अनुसार वो तैयार नहीं हुए होंगे, चाहे उस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं जिसके लिए वो तैयार नहीं हुए होंगे। तो बहुत सारी सिचुएशन, लक है, बहुत सारी चीज़ है, भाग्य है, वो सारी चीज़ का गेम होता है। तो किसी को अपने आप में घमंड नहीं मानना चाहिए कि हम मेरिट में आ गए तो बहुत घमंड में है, ये से है, वो है। सभी इंसान बराबर हैं।
आज आप हैं, कल वो होगा, ऐसा नहीं कि वो नहीं होगा, वो भी होगा, वो भी तेज तरार है, वो भी सारे चीज़ है। हो सकता है कि आप शिक्षक के लिए तैयारी कर रहे हैं, उसका आईएएस का एग्जाम निकल जाए, बड़ा हो जाएगा पोस्ट, बहुत सारे एग्जाम है उसमें एग्जाम निकल जाए, फर्स्ट रैंक आ जाए, तो ऐसा नहीं है कि एक में ये हो रहा है तो वो हो रहा है, इसलिए ट्रोल वगैरह नहीं करना चाहिए। अब यहाँ पे चर्चा तो हम यहाँ कर रहे थे, चले गए डिटेल्स के बारे में, चले गए कहाँ पे, तो ये पूरा आ, मतलब ये गेम हुआ, ये खेल हुआ। अब यहाँ पे कुछ अभ्यर्थियों ने केस किया है, केस का सुनवाई अभी तक नहीं हुआ है। केस का सुनवाई नवंबर के लास्ट तक हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे जज जो हैं वो आ, मतलब मिल रहा है, वो आ रहे हैं, नए नए जज आ रहे हैं, तो उन लोगों को मिल सकता है। तो ये अभी तक हुआ नहीं। बहुत सारे अभ्यर्थियों ने यहाँ तक कहा है कि बहुत सारे जो केस हैं वो इंक्लूड हो रहे हैं एक दूसरे में, टैग हो रहे हैं। तो ये मुझे देखने में तो नहीं मिला है टैग वगैरह, हमने भी बातचीत करने की कोशिश किया, उसमें भी हमें टैग वगैरह का जानकारी अभी नहीं मिला है। तो जैसे ही टैग वगैरह की जानकारी कुछ मिलता है या सुनवाई होने से खबर होगा, वो हम आपको निश्चित रूप से अपडेट करेंगे। अब कुछ लोग कह रहे हैं तो कैसे कह रहे हैं, किस बेस पे कह रहे हैं, मुझे नहीं मालूम, लेकिन हमने जहां तक कोशिश किया है इसके बारे में जानकारी जानने की कोशिश किया, लेकिन कुछ फिलहाल हमें जानकारी नहीं मिला है। यहाँ पे जब चर्चा कर लिए हैं तो एक और बात का चर्चा कर लेते हैं। चर्चा ये है कि बहुत सारे अभ्यर्थी कहते हैं कि ये डायरेक्ट बहाली का है, क्योंकि इसमें सीट दिया गया है प्रत्येक सब्जेक्ट का, साथ में इसमें मेरिट लिस्ट बनाने का भी दिया गया है कि मेरिट लिस्ट ऐसे बनेगा जैसे में किसी दो अभ्यर्थी का सेम अंक है तो उनका डेट ऑफ बर्थ देखा जाएगा, उनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखा जाएगा, जो हायर होंगे उन्हें सेलेक्ट किया जाएगा। इस तरीके से बताया गया। और भी चीजें रूल हैं उसके अनुसार इन्हें बाहर मतलब सेलेक्ट किया जाएगा। तो मैं आपको बता दूं कि ये सेलेक्ट जो है और ये जो सीट है ये रिजल्ट देने से संबंधित है। किससे संबंधित है? जो भी मेरिट लिस्ट वगैरह बनाना है ये रिजल्ट देने से संबंधित है। रिजल्ट यानी सर्टिफिकेट देने से संबंधित है, ना कि बहाली से। आप कुछ भी कहें वो ठीक है, आप कहें, लेकिन जो ओरिजिनल चीज है वो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। मैं मानता हूं कि आपको डायरेक्ट बहाली मिल जाए, डायरेक्ट आप टीचर बन जाएं, आपको कोई सर्टिफिकेट भी जांच नहीं हो और आप डायरेक्ट चले जाएं वहां पे अपना आ, मतलब आप नियुक्ति पत्र लेके चले जाएं, शिक्षक बन जाए, आपको सैलरी स्टार्ट हो जाए, अब प्रत्येक मंथ आपको सैलरी मिल जाए, ये अच्छी बात है, ये हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन जो कड़वा सच है वो तो मैं बताने की कोशिश करूंगा ही। देखिए वो था क्या, जैसे मैं रिजल्ट पे हमने पहले भी बताया कि रिजल्ट कैसे बनेगा, तो रिजल्ट आपका कैटेगरी वाइज बनेगा। कैटेगरी वाइज यानी आपको बताया जाएगा हाँ एसटी है इसके लिए इतना सीट, अच्छा ये आ, मतलब जनरल है इनके लिए इतना सीट, अच्छा ये इस कैटेगरी के हैं, अच्छा इनके लिए इतना, ईडब्ल्यूएस है चाहे जो भी है, ईबीसी ओबीसी जो भी है उस कैटेगरी की इतना सीट। साथ में यहाँ पे एक और चीज मतलब जो वन टू एट में नहीं है वो नाइन टू ट्वेल्थ में है, वो है महिलाओं का सीट। अगर उस सीट पे उस कैटेगरी में महिला नहीं मिलती है तो वो सीट पुरुष को दे दिया गया है। वो सीट किसको दे दिया गया? पुरुष को दे दिया गया है। जैसे मैं एग्जांपल लूं ईडब्ल्यूएस का, किसी सब्जेक्ट में ईडब्ल्यूएस में कोई महिला अभ्यर्थी मौजूद नहीं है तो ईडब्ल्यूएस में कोई पुरुष अभ्यर्थी हैं तो उनको ये सीट दे दिया गया है। जब एक वीडियो हम बना रहे थे उसमें आपने देखा होगा ईडब्ल्यूएस मेन भी दिया गया, बहुत जगह जीरो है और बहुत जगह उनका मतलब मैक्सिमम जो अंक होता है वो दिया गया है या मिनिमम अंक दिया गया है। तो वहां पे वो मिनिमम अंक या मैक्सिमम अंक किसी पुरुष का क्यों दिया गया है? इसलिए दिया गया है क्योंकि वहां पे जो सीटें महिला का खाली रह गया था वहां पे पुरुष को वहां पे मौका दिया गया है। तो ये भी आपका मतलब रूल अपनाया गया है। और ये सारे जो रूल हैं वो आपका STET 2019 के सर्टिफिकेट देने से उत्तीर्ण घोषित करने से संबंधित है, ना कि बहाली से है। बहाली जब भी होगा वो अगर गवर्नमेंट का है तो ऑनलाइन तरीके से आपसे आवेदन लेगा, आपका सारा डॉक्यूमेंट जांच किया जाएगा। जांच करने के बाद अगर आपका गलत वगैरह होता है तो उसे हटा दिया जाएगा, वो सीट रिक्त रह जाएगा, उसके अनुसार ये बहाली होगा। वो भी आपका नियमावली अभी देखिए बातचीत चल रहा है चेंज होने का, लेकिन अभी तक कोई खुलासा नहीं है कि क्या कुछ चेंज होगा। अभी भी बातचीत होता है तो उन्होंने कहा है कि जो भी मेरिट का मतलब बातें हैं वो मैं समझता हूं, उसे मैंने देखा है, लेकिन उसमें क्या कुछ हो सकता है खुल के अभी तक नहीं कहा गया है। जैसे ही खुल के कहा जाएगा आपको भी बताया जाएगा कि उस पर क्या कुछ हो सकता है। ऐसा मानना है कि नियमावली में कुछ चेंज किया जाएगा। नियमावली में ये चेंज किया जा सकता है कि जो भी STET का मार्क्स है उसको वेटेज के रूप में दिया जा सकता है। कि वेटेज कैसे, जो 2011 से जो बहाली प्रक्रिया चलती आ रही है उसी के अनुसार इसमें भी हो जाएगा कि इतना परसेंट पे इतना अंक, इतना परसेंट पे इतना अंक। तो ये चीज आपको देखने को मिल सकता है, यानी माली अगर चेंज वगैरह होता है, लेकिन ये खुलासा अभी तक नहीं हुआ है। जो भी होगा आगे अपडेट आपको बताया जाएगा, लेकिन इन्हें जल्द से जल्द क्लियर करना चाहिए। चलिए अभी हम चर्चा कर रहे थे, यहाँ पे अभी थे हम कहाँ पे, नंबर ऑफ वैकेंसीज। तो आपको समझ में आ गया जो हम मुद्दा समझाने की कोशिश कर रहे थे कि आपका जो है ये उतने ही अभ्यर्थी को उत्तीर्ण करने के लिए ये सारे चीज थे। और मेरिट लिस्ट जो था वो कैटेगरी वाइज जो भी मतलब पास आउट होंगे उनके मेरिट लिस्ट बनाने से संबंधित था, ना कि कुछ और से। अगर आपको ऐसा लगता है कि ऐसा था तो आप नीचे में कमेंट सेक्शन में उसका पीडीएफ वगैरह का लिंक देने की कोशिश कीजिए, उसे भी हम समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन मेरे समझ से तो यहीं तक है।
अब यहाँ पे हम नंबर ऑफ वैकेंसीज की चर्चा कर लिए थे कि इस सब्जेक्ट के लिए इतना नंबर ऑफ वैकेंसीज यानी इतना सीट है। क्वालिफाइड कैंडिडेट्स, क्वालिफाइड कैंडिडेट्स में चर्चा किया जाए तो हमने आपको बताया कि अगर आप कट ऑफ के ऊपर होते हैं, सबका कट ऑफ फिक्स है, प्रत्येक सब्जेक्ट का कट ऑफ फिक्स है, प्रत्येक सब्जेक्ट के आप मतलब पूरे सब्जेक्ट का एक ही कट ऑफ रखा गया है, तो उस कट ऑफ के अनुसार ये कैटेगरी वाइज कट ऑफ रखा गया है। ऊपर जाते हैं आप, यानी उस कट, कट ऑफ को जैसे जनरल का आपका 75 अंक है और आपका परसेंटेज जो है वो 50% है, तो अगर इतना, क्योंकि टोटल 150 क्वेश्चन थे, इसका 50% निकलेगा 175 है, तो जनरल का देखा जाए इतना अंक लेके आते हैं, चाहे इससे ऊपर अंक लेके आते हैं तो आप क्वालिफाइड होते हैं। और बारह जो मार्च था उसमें यही हुआ था, टोटल क्वालिफाइड को दर्शाया गया था, लेकिन वहां पे दिक्कत शिक्षा विभाग के तरफ से ही हुआ था। उन्होंने मेरिट वाला कॉलम, मतलब शिक्षा विभाग और बिहार बोर्ड जो भी गलती करे, जिनका भी हो, जिनका भी स्टेटमेंट हो, वो सारी चीज आप समझते हैं, वो देख भी रहे हैं सारी चीज। तो वहां पे गलती मतलब यही हुआ था कि वहां पे मेरिट वाला कॉलम उसमें नहीं था, यही मुद्दा मेन था, यहीं से सारा चीज हुआ। तो वहां पे मेरिट वाला कॉलम नहीं जोड़ा गया और जितने क्वालिफाइड थे सभी को दिख, दिखा भी गया, दिया गया, और साथ में इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बोल भी दिया कि जितने भी इसमें क्वालिफाइड हैं वो सारे लोगों को जॉब निश्चित रूप से मिलेगा। ये सारी चीज उस समय प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया और उस समय ये सारी चीज जो चर्चाएं थी वो सारी चीज मतलब हुआ था कि बहुत सारे सोशल साइंस वगैरह में क्वालिफाइड हैं, ये सारी चीज हुआ था। लेकिन वहाँ पे दिक्कत वगैरह भी बाद में जब दोबारा जब रिजल्ट आया, मतलब 106 अभ्यर्थी का तीन सब्जेक्ट का रुक गया था, उसके बाद जब दोबारा आया तो वहाँ पे फिर से मतलब हुआ वो सारी चीज़, कहानी तो आप जानते ही हैं। तो वहाँ पे टोटल जो क्वालिफाइड थे उनका ये संख्या है और ये सब्जेक्ट वाइज मौजूद नहीं था जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इसके साथ है selected candidates in merit list, यानी कितने कैंडिडेट्स किस सब्जेक्ट में सेलेक्टेड हैं ये आपको हम आ, मतलब बता देंगे कि किस सब्जेक्ट में कितने हैं, यानी टोटल मेरिट लिस्ट में कितने हैं सीट वाइज। इसके साथ ही वैकेंट सीट कितना है, यानी टोटल वैकेंट सीट कितना है, इस वीडियो में ये भी चर्चा करेंगे। साथ में आपका ये भी प्रश्न होगा कि जब सैंतालीस सौ इक्कीस टोटल क्वालिफाइड हैं और इसमें से 2812 ही क्यों मेरिट लिस्ट में सेलेक्ट हैं, 188 पद क्यों खाली है, ये भी पूछेंगे, इसका भी उत्तर जानने की कोशिश करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो तो बहुत लंबा हो जाएगा लेकिन चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे चर्चा है पेपर वन हिंदी सब्जेक्ट के बारे में। इसका टोटल कैंडिडेट जिन्होंने अप्लाई किया था वो है सत्रह हजार सात सौ उनतीस, जिसमें प्रेजेंट कैंडिडेट यानी ऑनलाइन जिन्होंने एग्जाम दिया था वो है ग्यारह हजार दो सौ अंठानवे, इसमें से एब्सेंट हो गए थे छह हजार चार सौ इकतीस। टोटल सीट था इस पद के लिए यानी हिंदी टीचर के लिए नाइन टू टेंथ शिक्षक बनने के लिए वो था तीन हजार।
क्वालिफाइड कैंडिडेट्स थे, यानी टोटल इसमें कटअप को पार करने वाले कैंडिडेट थे वो थे 4721 और मेरिट, जो मेरिट लिस्ट था उसमें सेलेक्टेड जो कैंडिडेट थे वो थे 2812। वैकेंट सीट बच गया था 188। और वैकेंट सीट क्यों बच गया था कि क्योंकि कैटेगरी वाइज क्या हुआ था, कैटेगरी वाइज सारा सीट देखा गया था, उसमें कुछ ऐसे भी कैटेगरी थे जो खाली रह गए, जैसे आ, मतलब सोशल, आ, ये सोशल कह रहे हैं जो एस टी एस सी वर्ग का है, चाहे और भी बहुत सारे सीट जो हैं वो इसमें क्या हो गए, खाली रह गए। और ये टोटल जो रिक्ति है वो 188 हो गया, जनरल में सीट पूरा फुल हो गया और 188 कैटेगरी वाइज में ये खाली रह गया। अब हम चर्चा कर लेते हैं उर्दू, जिसका कोड 102 है, यानी एक पेपर वन है। इसमें टोटल कैंडिडेट्स थे कितने, तो चार हज़ार सात सौ चौरानवे, प्रेजेंट तीन हज़ार छः सौ बत्तीस, अब्सेंट एक हज़ार एक सौ बासठ, सीट था एक हज़ार, क्वालिफाइड हुए दो हज़ार आठ सौ नब्बे, सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं आठ सौ बत्तीस और इसमें वैकेंट सीट रह गया एक सौ अड़सठ। ये कैटेगरी वाइज के अनुसार ये सीट खाली रह गया, बाकी सब सीट भर गए। इसके बाद है संस्कृत, टोटल कैंडिडेट्स तीन हज़ार नौ सौ अड़तीस, प्रेजेंट कैंडिडेट्स दो हज़ार नौ सौ सोलह, अब्सेंट कैंडिडेट्स एक हज़ार बाईस, नंबर ऑफ वैकेंसीज है एक हज़ार पचपन, क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं एक हज़ार one one seven seven nine, one double seven nine और ये selected candidates in merit list है आठ सौ बासठ, एट सिक्स टू और इसमें वैकेंट सीट रह गया वन नाइन थ्री। तो ये 193 वैकेंट सीट इसलिए रहा क्योंकि ये जनरल के सीट भर गए, बाकी किसी किसी कैटेगरी में वो सीट खाली रह गए। इसके बाद चर्चा कर रहे हैं इंग्लिश के बारे में। इंग्लिश में टोटल कैंडिडेट्स थे दस हज़ार नौ सौ पचपन, प्रेजेंट कैंडिडेट हुए मात्र सात हज़ार छः सौ चौरासी, अब्सेंट कैंडिडेट से तीन हज़ार दो सौ इकहत्तर, टोटल इसमें सीट था पाँच हज़ार पचपन। और यहाँ पे एक और चीज़ है कि चौवन पचपन, चलिए छोड़िए उसको, पाँच हज़ार पचपन और यहाँ पे क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हुए चार हज़ार छः सौ तिरसठ। इसमें भी सिलेक्टेड जो कैंडिडेट इन मेरिट लिस्ट में है वो है तीन हज़ार आठ सौ पैंतीस और इसमें वैकेंट सीट रह गए एक हज़ार दो सौ बीस। कितने रह गए? तो एक हज़ार दो सौ बीस। यहाँ पे देखेंगे और यहाँ पे ये बोल्ड में हमने क्यों लिखा है, ये सारे बोल्ड में हमने इसलिए लिखा है क्योंकि जब आरटीआई का जब जवाब आया था उसमें भी ये जो क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं ना वो बोल्ड ही में लिखा गया, तो हमने भी क्या किया, बोल्ड कर दिया ताकि आपको सारा चीज़ ऑथेंटिसिटी के रूप में मिले।
तो बारह इंग्लिश पेपर वन में बारह एक हज़ार दो सौ बीस क्यों बच गए? क्योंकि इसमें जो है आपका ये जो कैटेगरी वाइज जो रिजल्ट आया है, मतलब मेरिट लिस्ट आया है, उसमें कैटेगरी में कुछ सीट खाली रह गए, जनरल फुल हो गए। अब यहाँ पे चर्चा करते हैं मैथ का। मैथ पेपर वन में टोटल कैंडिडेट्स थे इकतीस हजार तेईस, इसमें प्रेजेंट जो कैंडिडेट थे वो थे पच्चीस हजार दो सौ सोलह, यानी ऑनलाइन एग्जाम इन्होंने दिया। इसका एब्सेंट कैंडिडेट थे पाँच हजार आठ सौ सात, इसमें टोटल सीट था पाँच हजार पचपन। टोटल क्वालिफाइड हुए थे सात हजार सेवन टू एट नाइन और इसमें सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं फोर थ्री सिक्स फाइव यानी चार हजार तीन सौ पैंसठ और वैकेंट सीट रह गया छः सौ नब्बे। ये कैटेगरी वाइज सीट ये वैकेंट रह गया, यानी जनरल के फुल हो गए, बाकी सब कुछ कैटेगरी में सीट खाली रह गए। इसके बाद चर्चा कर लेते हैं साइंस का। साइंस में जो टोटल कैंडिडेट थे वो थे तेईस हजार सात सौ छियालीस, सत्रह हजार अठहत्तर टोटल प्रेजेंट कैंडिडेट्स थे ऑनलाइन एग्जाम जिन्होंने दिया, और छः हजार छः सौ अड़सठ जो थे वो एब्सेंट कैंडिडेट थे। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज था पाँच हजार पचपन, इसमें से इकसठ सौ बावन क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं और इसमें सीट फुल हुए हैं चार हजार तीन सौ तिरासी और वैकेंट सीट रह गए छः सौ बहत्तर। अब चर्चा कर लेते हैं सोशल साइंस पेपर वन के बारे में। इसमें टोटल कैंडिडेट्स थे 89,079 और इसमें प्रेजेंट कैंडिडेट्स थे 65,469 और एब्सेंट कैंडिडेट्स थे आपका सोशल साइंस में 23,610, नंबर ऑफ वैकेंसीज था 5,055 और क्वालिफाइड कैंडिडेट्स थे 26,221 और ये सीट पूरा सोशल साइंस का फुल हो गया पाँच हजार पचपन, जीरो वैकेंसी रह गया क्योंकि प्रत्येक कैटेगरी में इन्हें अभ्यर्थी मिल गए। अब चर्चा कर लेते हैं इंग्लिश के बारे में और ज़्यादा विशेष जो दिक्कत है इसी में है क्योंकि इसमें क्वालिफाइड जो कैंडिडेट हैं टोटल छब्बीस हज़ार दो सौ इक्कीस है और सीट आपका पाँच हज़ार पचपन है और यही अभ्यर्थी आंदोलन ज़्यादा कर रहे हैं। बाकी सब भी कर ही सकते हैं क्योंकि पहली बार हम देख रहे हैं कि प्रत्येक सब्जेक्ट में इतने क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं, यानी सभी में इंग्लिश में भी आपके कुछ ऐसे भी क्वालिफाइड हैं पेपर वन में जो मेरिट लिस्ट में नहीं है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इंग्लिश पेपर टू का। ये टोटल कैंडिडेट्स हैं छः हज़ार दो सौ छियासी, प्रेजेंट कैंडिडेट्स हुए चार हज़ार एक सौ सड़सठ, absent candidates दो हज़ार एक सौ उन्नीस, नंबर ऑफ वैकेंसीज था दो हज़ार एक सौ छब्बीस और यहाँ पे देखा जाए तो ये क्वालिफाइड हुए हैं दो हज़ार छः सौ तिरानवे। इसमें से सीट जो भरने के लिए जो था वो मेरिट लिस्ट में सेलेक्ट हुए एक हज़ार आठ सौ उनचास, वैकेंट सीट रह गया दो सौ सतहत्तर। यहाँ पे भी देखिएगा कि कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जो मतलब क्वालिफाइड होने के साथ ही मेरिट लिस्ट में नहीं आए हैं और सीट भी खाली रह गया। सीट इसलिए खाली रह गया क्योंकि जनरल में वो होंगे या किसी अन्य कैटेगरी में होंगे वो, लेकिन एस टी एस सी वगैरह में मेरे ख्याल से सीट खाली रह गया होगा। ये टोटल 277 सीट खाली रहा है। इसके बाद आगे चर्चा करते हैं मैथ पेपर टू का। तो मैथ पेपर टू में देखा जाए तो टोटल जो कैंडिडेट थे वो हैं चार हज़ार सात सौ छियालीस प्रेजेंट हुए, ऑनलाइन एग्जाम दिए तीन हज़ार चार सौ तिहत्तर और ये एक हज़ार दो सौ तिहत्तर जो थे ये अब्सेंट रहे, दो हज़ार एक सौ चार जो है वो सीट था और इसमें दो हज़ार अंठानवे जो थे वो क्वालिफाइड हुए हैं, मेरिट लिस्ट में सेलेक्ट हुए एक हज़ार छः सौ तिरसठ और यहाँ पे चार हज़ार चार सौ इकतालीस जो सीट हैं वो खाली रह गए। फिजिक्स का दो हज़ार आठ सौ पैंतीस टोटल कैंडिडेट, दो हज़ार उनहत्तर आपका प्रेजेंट थे ऑनलाइन एग्जाम में, सात सौ छाछठ अब्सेंट थे, दो हज़ार तीन सौ चौरासी सीट, आठ सौ चौदह ये आपके क्वालिफाइड हुए हैं और दो सॉरी आठ सौ चौदह आपके क्वालिफाइड हुए हैं और 814 टोटल ये कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं ये फिजिक्स सब्जेक्ट में और ये सीट भी खाली रहा है 1570। इसके बाद चर्चा कर लेते हैं केमिस्ट्री का। तीन हजार पाँच सौ बावन टोटल कैंडिडेट हैं, 2405 ये ऑनलाइन एग्जाम दिए, एक हज़ार एक सौ सैंतालीस खाली रह गए, 2221 ये सीट है, 1104 आपका क्वालिफाइड हुए, मेरिट लिस्ट में भी उतने ही है 1104, टोटल वैकेंट रह गए सीट 1117। यानी केमिस्ट्री फिजिक्स में देखा जाए तो सीट बहुत ज़्यादा खाली है और जितने क्वालिफाइड हुए हैं उतने सेलेक्ट भी हुए हैं। अब हम चर्चा कर लेते हैं जूलॉजी का। चार हज़ार सात सौ इकहत्तर टोटल कैंडिडेट्स ऑनलाइन एग्जाम दिए तीन हज़ार एक सौ तिरपन और इसके साथ ही एक हज़ार पाँच सौ अट्ठासी, एक हज़ार पाँच सौ अट्ठासी आपका अब्सेंट थे, सात सौ तेईस आपका जो कैंडिडेट ये नंबर ऑफ वैकेंसीज था, 723 पद थे, दो हज़ार चौहत्तर ये क्वालिफाइड हुए हैं, सेलेक्टेड इन मेरिट लिस्ट 723, कोई भी सीट खाली नहीं रहा, टोटल फुल हो गया जीरो। बटनी का दो हज़ार दो सौ बानवे ये हैं आपके टोटल अभ्यर्थी, ऑनलाइन एग्जाम दिए एक हज़ार चार सौ चौंसठ, आठ सौ अट्ठाईस आपका अब्सेंट रहे, आठ सौ पैंतीस टोटल सीट, आठ सौ सोलह उत्तीर्ण अभ्यर्थी, छह सौ इक्यावन मेरिट लिस्ट वाले अभ्यर्थी, एक सौ चौरासी वैकेंट सीट। अब चर्चा कर लेते हैं कंप्यूटर साइंस का। ये है आपका चालीस हजार आठ सौ बाईस टोटल कैंडिडेट्स ऑनलाइन एग्जाम में शामिल हुए अट्ठाईस हजार चार सौ तिरसठ और यहाँ पे देखा जाए तो बारह हजार तीन सौ उनसठ आपके एब्सेंट थे, एक हजार छह सौ तिहत्तर ये आ, सीट था, सत्रह हजार चौंतीस क्वालिफाइड हुए थे, एक हजार छह सौ तिहत्तर सीट था, वैकेंट से सॉरी मेरिट लिस्ट में सेलेक्ट हुए थे एक हजार छह सौ तिहत्तर और एक हजार छह सौ तिहत्तर सीट भी थे और इतने ही मेरिट लिस्ट में भी सेलेक्ट हो गए, तो जाहिर सी बात है वैकेंट सीट आपका बच जाता है जीरो। और इस पे सोशल साइंस और कंप्यूटर साइंस वाले अभ्यर्थी मतलब केस वगैरह के मतलब केस वगैरह किए हैं, ज़्यादातर उसी वही लोग ध्यान दे रहे हैं। और भी सब्जेक्ट के मेरे अब तो देखने से ये लग रहा है कि और भी सब्जेक्ट के निश्चित रूप से इंक्लूड होंगे। अब चर्चा कर लेते हैं मैथिली का, जो बाद में इंक्लूड हुआ था और ये नोटिफिकेशन में भी आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि बाद में केस वगैरह के बाद इसे इंक्लूड किया था, क्योंकि हर बात के लिए केस ही किया जाता रहा है तो केस के बाद इसे इंक्लूड किया था। मैथिली का कोड है 208, इसमें 207 टोटल क्या थे तो 260 टोटल कैंडिडेट अप्लाई किए थे, जिसमें से 90 कैंडिडेट मात्र प्रेजेंट थे, 117 आपके अब्सेंट थे, 106 सीट था, चौवन इसमें से क्वालिफाइड हुए हैं और चौवन ही सेलेक्ट भी हो गए हैं और इसमें से बावन सीट खाली भी रह गया। अगर टोटल देखा जाए, टोटल इसको थोड़ा और ऊपर ये जा सकता है, क्या चला गया। अब इसमें टोटल चर्चा कर लेते हैं। टोटल कैंडिडेट देखा जाए तो ये है आपका दो लाख छियालीस हजार सात सौ पैंतालीस कैंडिडेट थे, जिसमें से एक लाख अठहत्तर हजार पाँच सौ सतहत्तर आपके ऑनलाइन एग्जाम दिए थे और यहाँ अड़सठ हजार एक सौ अड़सठ आपके अब्सेंट थे और तीन सैंतीस हजार चार सौ सैंतालीस टोटल ये सीट है। इसमें से क्वालिफाइड कितने हैं, तो क्वालिफाइड टोटल हैं आपके अस्सी हजार चार सौ दो और इसमें मेरिट लिस्ट में जो है वो है आपके तीस हजार छः सौ पचहत्तर और आपका सीट जो खाली रह जाता है वो रह जाता है छः हजार सात सौ बहत्तर। मुझे लगता है कि ये सारा चीज़ आप देख लिए होंगे, कहीं मिस्टेक होगा तो हमें ज़रूर बताइएगा, कहीं मैं बोलने भी मिस्टेक हो सकता है क्योंकि इतने सारे नंबर है, बोलना है कहीं मिस्टेक हो सकता है, लेकिन मैंने कोशिश किया है कि सारी चीज़ अच्छे तरीके से रखें। अब यहाँ पे थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं बहाली कब होगा। सारा चीज़ स्पष्ट हो गया। बार बार आप कहते थे कि मेरिट लिस्ट का चर्चा करते ही नहीं है, नॉन मेरिट का चर्चा करते ही नहीं है, इनका किसी का सपोर्ट हम नहीं करते हैं और किसी के सपोर्ट से हमको मतलब भी नहीं है, जो ट्रूली है वही बताता हूँ मैं। और ज़्यादा मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि आप लोग का बहाली हो जाएगा, नहीं रुकेगा तो आप ही लोग का फायदा है। आप किसी तरह शिक्षक बन जाए ताकि आगे का प्रोसेस हो। हमने कभी भी दिसंबर 2019 सीटेट के हों या किसको कभी देखा आपने हमने किसी इंडिविजुअल किसी को सपोर्ट करते हुए? नहीं, क्योंकि मैं चाहता ही नहीं हूँ कि बहाली रुके, क्योंकि आप देखते हैं कि 2019 से चल रहा है बहाली, अभी भी प्रोसेस में ही है, लंबा बहाली अभी तक प्रोसेस में है। ये तो मेरे सामने सारा चीज चल रहा है, 2017 से मैं चला रहा हूँ, 17 से देख रहा हूँ कि ये कब से क्या क्या हो रहा है। 17 से 2017 से लेके 21 तक, 17 से जोड़िए, 17, 17, 18, 19, 20, 21, यानी टोटल 5 साल मैं देख चुका हूं अपनी आंख से कि कहीं बहाली हमको नहीं दिखा है, किसी भी अभ्यर्थी का बहाली हमने नहीं देखा है। मैं उस समय से यूट्यूब चैनल भी हमारा चल रहा है, उस समय से देख भी रहा हूँ। तो मैं तो चाहूंगा ना कि किसी एक अभ्यर्थी का बहाली हो जाए, चाहूंगा तो यही, उसके बाद किसी और का हो।
चलिए, इसलिए मैं केस वगैरह का ज़्यादा सपोर्ट नहीं करता हूँ, इसलिए मैं कहता हूँ कि बहाली होने दीजिए, बहाली हो जाएगा तो अच्छी बात है। लेकिन सब किसी को अपने हक के लिए लड़ाई लड़ना है तो लड़िए, हम इसमें रोकते भी नहीं है। वो आप स्वयं अपने हित के मालिक हैं और बॉस हैं आप खुद में, तो कीजिए। अब हम बहाली ये कब कंप्लीट होगा इस पर चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि ये छठा चरण के बाद ही, गवर्नमेंट के अनुसार ये छठा चरण के बाद ही होगा। छठा, अब यहाँ पे प्रश्न बनता है सर छठा चरण कंप्लीट कब होगा? जाहिर सी बात है वाजिब सा प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न भी है। देखिए ये छठा चरण बड़ा मुश्किल से कंप्लीट होगा, लेकिन एक चीज है, गवर्नमेंट ने, ध्यान से आप सुनिएगा इस बात को, गवर्नमेंट ने प्राथमिक से संबंधित लेटर हमको मतलब नहीं दिखा, लेकिन माध्यमिक और उच्च माध्यमिक से संबंधित उनका लेटर गया हुआ था। ध्यान से इस बात को समझिएगा, राज्य निर्वाचन आयोग के पास माध्यमिक और उच्च माध्यमिक से संबंधित लेटर गया हुआ था और उसका जवाब भी आया कि आप इस प्रोसेस को कंप्लीट नहीं कर सकते हैं, मतलब असहमति उन्होंने जवाब दिया। तो यहाँ पे ध्यान से समझिए इस चीज़ को, यानी गवर्नमेंट भी चाहती है कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का जो भी नियोजन प्रक्रिया है वो जल्द से कंप्लीट हो और सातवां जो चरण है वो जल्द से जल्द आपका स्टार्ट हो। इसका दो वजह है। पहला वजह ये कि अभी तक जो बहाली प्रक्रिया जो छठा चरण का चल रहा नाइन टू ट्वेल्थ यानी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का, इसमें कोई भी नए अभ्यर्थियों ने आवेदन नहीं किया है। जो 2012 से अभी तक बचे हुए हैं वही अभ्यर्थी आवेदन किए हैं। वही जब वन टू एट का देखिएगा ध्यान से तो जो नए अभ्यर्थी है वो भी आवेदन किए हैं, इसलिए उसको वो खींच रहा है, चल रहा है, चल रहा है, लेकिन इसको चाहता है कि जल्द से जल्द कंप्लीट हो और इसके लिए फिर से हम नए आवेदन लें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं जो हाई स्कूल में कन्वर्ट हुए हैं। आठ तक था वो हाई स्कूल में, जो हाई स्कूल थे वो प्लस टू में हुआ है, तो वहाँ पे सीट निश्चित रूप से रिक्त है। और बहुत बार आपने सभी जो पदाधिकारी हैं, शिक्षा मंत्री वगैरह जो भी हैं, उन्होंने कहा कि हमें शिक्षकों की ज़रूरत है और इस पे हम विशेष कार्य कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि इस पे उनका विशेष ध्यान है, लेकिन अब ये असहमति मिल जाने के कारण जाहिर सी बात है दिसंबर तक ये संभव नहीं है। दिसंबर तक संभव नहीं है तो इसके बाद ये शेड्यूल निकालेंगे। शेड्यूल के लिए हो सकता है ये जनवरी तक निकाले, लेकिन जो भी छठे चरण के अभ्यर्थी हैं उनसे आग्रह यह है या सातवें चरण का कि वो अगर STET 2019 अभ्यर्थी हैं तो वो जल्द से जल्द क्या करें कि जल्द से जल्द वो कोशिश करें कि ये छठा चरण कंप्लीट हो। अब छठा चरण कम कंप्लीट हो, अब यहाँ सर्टिफिकेट का भी चर्चा करें लेकिन इसे कर लेते हैं तब। अब यहाँ पे जो है ये छठा चरण कंप्लीट के लिए क्यों करेंगे, इसलिए करेंगे क्योंकि उनका आ जाएगा, उनका मैटर आ जाएगा तो उनका वैल्यू, क्योंकि एक जो चीज़ प्रोसेस चल रहा है उसको कंप्लीट करने के बाद ही गवर्नमेंट कह रही है कि हम आगे कुछ करेंगे।
तो वहाँ पे जो छठा चरण है उसमें कम अभ्यर्थी हैं, कम मेरिट लिस्ट निकालना वो जल्दी हो सकता है, तो उसका शेड्यूल लेकिन सबसे पहले निकल जाएगा। 15 दिसंबर के बाद जल्द से जल्द कोशिश कीजिए कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का शेड्यूल निकले और जल्द से जल्द कंप्लीट हो। कंप्लीट कब हो सकता है? मान लीजिए जनवरी में भी अगर ये शेड्यूल निकालते हैं तो जनवरी के बाद फरवरी, मार्च, अप्रैल, ये अप्रैल तक निश्चित रूप से चलेगा। इसमें परीक्षा भी है और भी चुनाव है, आ, मतलब नगर निगम वगैरह जो भी बचे हुए हैं वो सारे चीज़ के चुनाव है, लेकिन गवर्नमेंट चाहे तो वो निश्चित रूप से कंप्लीट हो सकता है अप्रैल या मैक्सिमम ये मई तक जा सकता है। उस समय तक निश्चित रूप से ये कंप्लीट हो जाएगा माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का। उस समय ये चाहेंगे को निश्चित रूप से आपका नोटिफिकेशन ऑनलाइन निकाल सकते हैं कि ऑनलाइन इसका आवेदन करें। अब ये ऑनलाइन आवेदन करने के लिए गवर्नमेंट को दो काम जरूर करना चाहिए अभी जो करंट सिचुएशन। एक तो ऑनलाइन के लिए उन्हें फॉर्मेट बनाना चाहिए, यानी कहाँ वो ऑनलाइन लेंगे, इसके लिए सर्वर, वेबसाइट वगैरह सारा ये प्रोसेस चालू कर देना चाहिए। अगर उन्हें शिक्षक चाहिए तो, अगर गवर्नमेंट पॉजिटिव है तो पहला काम इस पे करना चाहिए। उसका ऑनलाइन का जो भी वेबसाइट का है प्रो, प्रोसेस वो वो सारा कंप्लीट कर लेना चाहिए। क्योंकि आपने देखा होगा कि बार बार होता था कि हम इसके लिए सर्वर का बना रहे हैं, ये बना रहे हैं, वो बना रहे हैं, ऑनलाइन तरीके से वेरिफिकेशन कर देंगे, वो वो अभी तक बना ही नहीं और ये ऑफलाइन मतलब वो बना नहीं, ऑफलाइन चालू हो गया। तो यहाँ पे देखेंगे कि अगर ऑनलाइन आवेदन लेना है तो उसका सारा चीज़ व्यवस्था पहले से करता गवर्नमेंट तो अच्छा रहता। अगर उनके पास मतलब थोड़ा भी है तो ऑर्डर तो देना है कि वो चीज़ कंप्लीट करा लिया जाए पहले ऑनलाइन वाला मैटर। दूसरा ये मैटर कि सर्टिफिकेट सबके हाथ में जरूर होना चाहिए। यहाँ पे कुछ अभ्यर्थी ऐसे कहेंगे कि हम इस सब्जेक्ट का सर्टिफिकेट लेके रखें, उस सब्जेक्ट का, अरे भाई आईएएस का लेके रखो ना, आईएएस का बन जाओ जा आके, आईएएस इतना ही दिमाग है तो जाके बनो आईएएस। इसमें तो होता ही है, जब भी शिक्षक बहाली होता है उसमें आपको एक पेज मिलता ही है। अगर आपको ज्यादा प्रॉब्लम है तो जाके आईएएस बनिए, क्यों इसमें पड़े हुए हैं दस हजार पंद्रह हजार के चक्कर में? अगर ज्यादा आप तेज तरार हैं, ज्यादा दिमाग है तो इसमें क्यों पड़े हुए हैं? और इतना स्लो, इतना फास्ट प्रोसेस नहीं है कि डायरेक्ट आप शिक्षक बन जाइएगा। मैं तीखा जरूर बोल रहा हूं लेकिन ठीक बोल रहा हूं। आप लोग जो लिखते हैं ना कि मेरे पास इसका सर्टिफिकेट, इसमें भूजा बना के खाएंगे, तो ये शिक्षक बहाली है, एक चरण में डायरेक्ट नहीं होता है, ये ध्यान से सुन लीजिए आप। आज तक आप देखे होंगे कभी वन टू एट का देख लीजिए, ये सच्चाई है क्योंकि मैं 2017 से इसे देख रहा हूं ये कैसे ये कंप्लीट होता है। तो अगर आप नहीं चाहिए आपको सर्टिफिकेट मत लीजिए, जाके आईएएस बनिए, है ना। बिहार का भी नंबर वन पे आया है तो आप भी आ सकते हैं, क्यों नहीं आ सकते हैं? देखिए कुछ लोग ऐसे हैं जो शिक्षक बनना ही चाहते हैं। जैसे मेरा यूट्यूब चैनल है जो शिक्षकों के प्रति ही है, केवल केवल शिक्षकों के बारे में ही बताया जाता है, जो बोला जाता है, कोई और चीज मैं नहीं करता हूं। तो ये जो शिक्षकों का है कि कुछ अभ्यर्थी जो शिक्षक बनना चाहते हैं वो सर्टिफिकेट प्लीज आप लोग इसके लिए कोशिश कीजिए कि आपको सर्टिफिकेट मिल जाए। गवर्नमेंट को भी चाहिए कि जल्द से जल्द उन्हें सर्टिफिकेट मिल जाए। और जो भूजा खाने के लिए बोल रहे हैं ना, उनसे मैं कहूंगा कि आप आईएएस बन के भूजा खाइए।
अरे सर्टिफिकेट नहीं लेना चाहते हैं, मार्कशीट नहीं लेना चाहते हैं, तो एक प्रूफ ले लेने से क्या जाता है? कल के डेट में कोई भी बात होता है तो उस, उसके लिए उसका वो कार्य कर सकते हैं। आप नॉर्मल बात समझेंगे नहीं, इससे बढ़िया कि आप आईएएस बन जाइए। आईएएस बन जाएँगे तो उसके बाद हम कहेंगे कि आप शिक्षा विभाग में आ जाइए, फिर अपने अनुसार इस चीज़ को ना जो लंबा जितने देखिए अभी जो आपने देखा होगा वो सारे जो लोग आगे के ऊपर के जो देख रहे हैं ना, प्रधान सचिव वगैरह चाहे जो भी रंजीत सर वगैरह जो भी थे ना, सारे आईएएस मतलब उसी रैंक के हैं, तो आप उस रैंक में आ जाएँगे। तो सारा शिक्षा आगे चल के जब प्रमोशन वगैरह शिक्षा विभाग में आ जाइएगा, वो सारा चीज़ आप क्या कीजिएगा, देखिएगा अपने अनुसार जिस तरीके से डालना होगा डालिएगा। तो ये तो मैं अच्छा ये कह रहा हूँ, मैं तीखा बोल रहा हूँ, लेकिन ये आप अच्छे तरीके से समझ जाइएगा तो ये अच्छे से कर लीजिएगा। बहुत सारे अभ्यर्थी अभी भी नहीं चाहते हैं को मत चाहें, जो करना है कीजिए आप लोग। आप लोग तो वैसे ही देख ही रहे हैं, ये चल ही रहा है, अक्टूबर चल रहा है, समाप्त होने वाला है, नवंबर आएगा, दिसंबर आएगा, जनवरी आएगा, फरवरी आएगा। आपको पता है एक मंथ का सैलरी आपका कितना जा रहा है, आपको ज़्यादा सैलरी भी नहीं मिलेगा। शिक्षक बहाली में शिक्षक बनते हैं तो आईएएस का सैलरी जैसा नहीं मिलेगा, बहुत कम सैलरी मिलेगा, ज्वाइनिंग जो होगा बहुत कम पे होगा। 28 परसेंट इंक्रीज हुआ है लेकिन बहुत कम ही पे होगा, आप तीस हज़ार से ऊपर नहीं जा सकते हैं स्टार्टिंग में। आप ये सोच रहे हैं कि यूपी में वन टू फाइव का पैंतीस हज़ार मिलता है या सिक्स टू एट का पैंतीस चालीस हज़ार मिलता है, nine to tenth eleven twelfth बनेंगे चालीस पैंतालीस पचास हज़ार तक जाएगा, तो ये भूल जाइए, ये चीज़ नहीं मिलेगा, ठीक है ना। वो बिहार, बिहार को छोड़ के यूपी में जाइएगा वन टू फाइव का वो सैलरी ठीक है, लेकिन यहाँ पे बहुत दिक्कत है, बहुत सारी परेशानी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। अब अभी करंट का तो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन मैंने जब तक देखा है वहाँ का यही सैलरी यूपी का, और बहुत उससे कम यहाँ का है। अगर फिर भी विश्वास नहीं होता, आप यूपी से देख रहे हैं चाहे किसी अन्य देश से देख रहे हैं, तो मैं पहले बता दूं कि nine to tenth eleven twelfth के लिए आप एलिजिबल नहीं है, फिर भी किसी तरह का यहाँ निवास आपका बन गया होगा। अगर आप सोच रहे हैं कि नहीं नहीं हम गलत बोल रहे हैं, तो अभी आप चले आइए बिहार, और बिहार में जो शिक्षकों की जो सैलरी है ना, दस साल से बीस साल से जो खट रहे हैं उनका सैलरी देखिए, बीस साल से दस से पंद्रह साल जिनका सैलरी हो उनका देखिए, और उनका ज्वाइनिंग भी पूछ लीजिएगा कि पंद्रह सौ पे ज्वाइन किए थे कि कितने पे किए थे। अभी वो मैक्सिमम पहुंचेगा तीस पैंतीस पे पहुंचे हैं मैक्सिमम। अभी प्लस टू का मैं बता रहा हूं वो तीस हजार से तीस हजार के लगभग में आप पहुंचे हैं, वो पाँच छह सात साल से तो मैं देख रहा हूं सामने से, अभी आप पहुंचे हैं। किसी अन्य विभाग में रहेंगे तो बहुत ज्यादा सैलरी होगा। तो अन्य सब्जेक्ट का, अन्य चीज़ का पढ़ाई करते रहिए, अन्य चीज़ का तैयारी करते रहिए और अच्छे से कीजिए, मन लगा के कीजिए, निश्चित ही वाई एस का हो या किसी का भी एग्जाम हो, निश्चित रूप से आप क्रैक कर सकते हैं। और यहाँ पे एज का भी बात है, जाहिर सी बात है, अब यहाँ पे एज का भी चर्चा है। जी हाँ, निश्चित रूप से आपका प्रत्येक साल एज जा रहा है और वो बुढ़ापे की तरफ कदम रख रहे हैं। ऐसा भी हो सकता है आपका सर्टिफिकेट रहेगा लेकिन जिंदगी भर में आप ना कोई काम कर सकिएगा ना शिक्षक बन सकिएगा, ऐसा भी हो सकता है कुछ अभ्यर्थी के साथ जिनका मेरिट लिस्ट वगैरह कम रहता है। उनको मैं पहले बता दे रहा हूँ कि अपना ये शिक्षक बन पाइएगा ना आप कुछ और कर पाइएगा। डीमोट मतलब डीमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, आप शिक्षक बनिए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर में गवर्नमेंट जॉब पाना बहुत थोड़ा मुश्किल होता है। ऐसे भी आईएएस की तैयारी में भी करते हैं, जो पैंतीस साल तक केवल तैयारी करते रह जाते हैं, उन्हें वो आईएएस नहीं बन पाते, ऐसे भी हैं। अब क्या रीजन रहता है, उसके बहुत सारे रीजन है, तैयारी से लेके बहुत सारे भाग्य वगैरह सारा हमने बताया कि भाग्य वगैरह भी साथ देता है, कि बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन हिम्मत नहीं हारना चाहिए, प्रयास करते रहना चाहिए, प्रयास से जीत एकदम निश्चित मिलता है, इसमें भी जीत निश्चित मिलेगा। अप्रैल के बाद निश्चित, मार्च अप्रैल के बाद निश्चित रूप से आपकी बहाली प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगा, निश्चित रूप से आप शिक्षक बनेंगे अगर कोई अन्य बाधा नहीं आता है। तो गवर्नमेंट को भी देखना चाहिए कि हमें जो भी शिक्षकों को कमी है उसको जल्द से जल्द क्लियर करना चाहिए, और इसके लिए आपको जल्द से जल्द छठा चरण कंप्लीट करें, और इससे संबंधित जो वेब पोर्टल वगैरह ऑनलाइन आवेदन का वेब पोर्टल बनाना है वो जल्द से जल्द वेब पोर्टल बना लें, और जो भी सर्टिफिकेट वगैरह का जो बात है वो जल्द से जल्द दे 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 ताकि ये लोग तैयारी कर लें और इनका भी मन बन जाए कि अब हमें शिक्षक बनना ही है। रहा बात मेरिट नॉन मेरिट का, तो ये मामला चल रहा है कोर्ट में, जैसे ही क्लियर होगा सबको पता चल जाएगा कि मेरिट के साथ क्या होगा, नॉन मेरिट के साथ क्या होगा। अभी मुझे जहां तक लग रहा है कि गवर्नमेंट भी इसके मद्देनजर कुछ कर सकता है, यही कर सकता है कि उनको वेटेज देने की चर्चा हो सकती है। वेटेज में क्या दे सकता है कि वही अंक वाला ज़्यादा कुछ फायदा वगैरह होगा नहीं, क्योंकि उनको भी अंक मिलेगा तो आपको भी अंक मिलेगा। अब क्या कुछ होगा ये तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि खुल के कुछ भी नहीं कहा गया। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।